सो हेलो गाइस, आ गए एक और न्यू वीडियो के साथ वापस। तो गाइस आज की वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि यार इस वीडियो में मैं आपको मेरी सारी ड्रिल्स जो मैं रेगुलर फॉलो करता हूँ वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और भाई आप ये ड्रिल्स करोगे ना तो आपका गेम प्ले जो है नेक्स्ट लेवल हो जाने वाला है, चाहे आप CLOSE RANGE की बात कर लो या LONG RANGE की। सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने के पहले आप अभी के अभी यार वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने में, क्योंकि यार इसमें एक एक चीज़ मैंने बहुत डिटेल से समझाई है, तो यार आप भूल जाओगे, उससे अच्छा अभी के अभी लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो। तो देखो गाइस, BGMI ले लो या फिर PUBG ले लो, इसमें दो चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो CLOSE RANGE और दूसरा LONG RANGE। अगर आप ये दोनों मास्टर कर लोगे ना तो भाई ये गेम में आपको कोई भी नहीं मार पाएगा। अब गाइस ये दो चीज़ें भी आप तभी मास्टर कर पाओगे जब आपकी सेंसिटिविटी अच्छी होगी। और गाइस मैंने एक चीज़ नोटिस की है इसमें कि बहुत लोग क्या करते हैं ना, बड़े यूट्यूबर्स जो होते हैं उनकी सेंसिटिविटी कॉपी कर लेते हैं और कंट्रोल्स कॉपी कर लेते हैं, वो सोच के कि भाई वो भी उनके जैसा अच्छा खेल पाएंगे। तो भाई देखो सबका डिवाइस अलग अलग होता है, उनके पास अगर आईफोन होगा और आपके पास अगर एंड्रॉयड होगा तो भाई उसमें आपकी सेंसिटिविटी और उनकी सेंसिटिविटी में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। तो अब आप ये सोच रहे होगे कि हमें करना क्या है, तो भाई देखो आपको किसी की भी सेंसिटिविटी कॉपी नहीं करनी है, आपको आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग सेंसिटिविटी बनानी है। खुद की सेंसिटिविटी कैसे बनानी है उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप ये वीडियो देखने के बाद उसको चेक कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं Training Ground में आके स्कोप ओपनिंग पे हाथ बैठा लेता हूँ। तो गाइस देखो आप जब भी गेम को लॉग इन करोगे तो सबसे पहले आपको Training Ground में आके सबसे पहले आपको प्रैक्टिस कर लेनी है, क्योंकि यार मैंने देखा काफ़ी लोग क्या करते हैं, आते हैं गेम ओपन करके एक दो टीडीएम खेल के डायरेक्ट क्लासिक मोड स्टार्ट कर देते हैं। नहीं भाई बहुत गंदा पीटोगे यार, पहले प्रैक्टिस कर लिया करो, ज़्यादा नहीं 10-15 मिनट प्रैक्टिस करोगे हो जाएगा आपका काम। तो यहाँ पे मेरी नेक्स्ट ड्रिल होती है एम ट्रांसफ़र की, और इससे मेरा एम जो है भाई मतलब ट्रांसफ़र इतना स्मूथ होता है जब मैं क्लासिक खेलता हूँ, मतलब मज़ा आ जाता है भाई। और आपको ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना है कि आपका स्कोप जो है हेड पे ही खुले। अब यहाँ पे आप देखो मैंने ये सिंपल सी ड्रिल फॉलो करके एक ही स्प्रे में सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स गिरा दिए, मतलब भाई है ना कमाल की ड्रिल। और उसके बाद गाइस मेरी नेक्स्ट ड्रिल होती है CLOSE RANGE की प्रैक्टिस के लिए। तो भाई यहाँ पे आपको आ जाना है और सिंपल से आपको ग्रेनेड वाली प्रैक्टिस में स्टार्ट कर देना है और उसके बाद आपको कैंसिल कर देना है। तो उसके बाद क्या होगा ना, ये जो ऑब्जेक्ट्स है वो गिरेंगे नहीं फायर करने के बाद भी। तो गाइस यहाँ पे मैं अपनी बाइक उठा के 150 मीटर वाले ऑब्जेक्ट्स के वहाँ पहुँच जाता हूँ, क्योंकि यार इसकी हाइट और एनिमी की हाइट सेम है। तो गाइस यहाँ पे आने के बाद आपका जो क्रॉस हेयर है वो ऑब्जेक्ट्स के एकदम हेड के पास होना चाहिए और आपको धीरे धीरे उसको फॉलो करना है, इससे आपकी aim tracing next level improve होने वाली है।
2,000 years later.
तो गाइस जैसे ही आपका क्रॉस हेयर एकदम से स्टेबल हो जाएगा उसके बाद आपको जिगल देते देते एम ट्रेस करना है। बस बहुत ही ज़्यादा सिंपल ड्रिल है लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम किया है। तो गाइस यहाँ पे आपको अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो यार लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से कर देना। ओके तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट ड्रिल की तरफ। तो भाई ये ड्रिल नहीं है, यहाँ पे एक क्वेश्चन होता है लोगों का कि हमें टीपीपी की सेंसिटिविटी कितनी रखनी है। तो गाइस टीपीपी क्या होता है ना, मतलब आप इसको अगर 90 कर दोगे तो आपका जो व्यू है वो आईफोन 8 प्लस टाइप हो जाएगा, मतलब आपको पेन तक पूरा दिखेगा। लेकिन यहाँ पे एक इश्यू हो जाता है कि जो अपने एनिमी होते हैं वो थोड़े दूर दिखते हैं हमें। अब गाइस जैसे ही हम इसको 80 करेंगे तो हमारे जो एनिमी है वो क्लोज दिखेंगे हमें, और जिससे हमें एम लगाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। अब यहाँ पे हम इसे 80 करके देखते हैं और यहाँ पे देखो एनिमी एकदम क्लोज आ गए, जिससे आप उनको इजी हेड कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे मैं अपनी टीपीपी की सेंसिटिविटी ना 90 रखता हूँ ना 80 रखता हूँ, मैं यहाँ पे सिंपली 84 रखता हूँ, जो मुझे एकदम परफेक्ट लगती है। मतलब ना ज़्यादा दूर ना ज़्यादा पास, एकदम परफेक्ट लगती है मुझे। ओके तो गाइस ये हो गया क्लोज रेंज का। अब हम जाते हैं स्प्रे की तरफ। तो भाई आपको आपका स्प्रे कैसे इंप्रूव करना है, मैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी ड्रिल बताऊंगा जो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो गाइस अगर आपको मेरा सेंसिटिविटी कोड चाहिए तो मुझे सिंपली कमेंट में बता देना, मैं वहाँ पे कमेंट में आपको दे दूंगा सेंसिटिविटी कोड। लेकिन यार मैं सजेस्ट करूँगा कि आप खुद की सेंसिटिविटी बनाओ आपके डिवाइस के अकॉर्डिंग। तो चलो गाइस इस वीडियो की लास्ट ड्रिल की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस यहाँ पे आपको Training Ground में जो रोबोट्स है उसके बाजू में आ जाना है और यहाँ पे ट्रेनिंग सिलेक्ट करके आपको जो है, अ, मीटर्स में 120 मीटर्स सिलेक्ट कर लेना है और वेस्ट वाला डायरेक्शन सिलेक्ट करके आपको स्टार्ट कर देना है। तो गाइस ऐसे ही आपको सभी डायरेक्शन में जाके आपको हर एक स्कोप पे ये प्रैक्टिस करनी है, आपका स्प्रे इससे बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव हो जाने वाला है। ओके तो आज के वीडियो में बस इतना ही था। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना, और भाई मैं सबके कमेंट्स पढ़ता हूँ तो यार एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कर देना। बाकी गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and peace out.